भारत का स्वतंत्रता संग्राम अनेक संघर्षों और कुर्बानियों की अनंत गाथा है। असंख्य भारतीयों की तपस्या के फलस्वरूप भारत में स्वतंत्रता का सूर्य उदय हुआ। 6 अप्रैल 1930 को भी एक ऐसे सूर्य का उदय हुआ था जिसके प्रकाश से अंग्रेजी साम्राज्य की नींव कांप गई। इसी दिन mahatma gandhi जी ने Gujarat के Dandi नामक स्थान पर समुद्र के पानी से नमक बनाकर अंग्रेज सरकार के नमक कानून को तोड़ा था। dandi march या नमक सत्याग्रह का आयोजन mahatma gandhi द्वारा अंग्रेजी सरकार के नमक कानून के खिलाफ किया गया था, जिसके तहत नमक निर्माण पर अंग्रेजों का एकाधिकार स्थापित किया गया था। 12 मार्च 1930 को 78 लोगों के छोटे से समूह से शुरू हुई इस यात्रा ने हजारों लोगों के साथ एक जन आंदोलन का रूप ले लिया। Sabarmati ashram से शुरू हुए dandi march में mahatma gandhi के साथ लोगों ने Dandi तक 390 किलोमीटर का सफर तय किया। Dandi में mahatma gandhi ने समुद्र के पानी से नमक बनाकर अंग्रेज सरकार के काले कानून को चुनौती दी। dandi march ने भारत के लोगों को एकजुट करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस यात्रा को मिली सफलता और लोगों के समर्थन को देखकर अंग्रेज सरकार बौखला गई। कुछ ही दिनों में लगभग साठ हजार लोगों को हिरासत में ले लिया गया। इस घटना से इंडियन नेशनल कांग्रेस द्वारा नागरिक अवज्ञा आंदोलन शुरू किए जाने के निर्णय को बल मिला। सविनय अवज्ञा आंदोलन के तहत भारतीय लोगों ने अंग्रेज सरकार के कानूनों को मानने से इनकार कर दिया। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया। देश भर में विदेशी वस्त्रों की होली जलाई गई। जनमानस के दिल में आज़ादी के लिए चिंगारी जल उठी। इस प्रकार dandi march ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।